हुआ है कि साधर पड़ाम मैं हुए इमान शुद्वेदी और आपका स्वागत है हमारे खास कारक्रम चर्चा में चर्चा के तहट आज हम एक ऐसे मुद्दे पर चर्चा करेंगे जिसके संदर में चर्चा करते हुए हमें खुद ही शर्मिंदिगी का बोद हो रहा है हमारा आज का करक्रम का विशह है जनपर नियम नेताओं पर आशिरवाद देश कोरोना की दूसरी लहर से अभी पूरी दिक से उबरा नहीं है ऐसा रोज आने वाले कोरोना संक्रमित के आकड़े हमें बताते हैं अभी भी तीस से चालिस हजार मरीज प्रती दिन इस देश में कोरोना संक्रमित के नई मरीजों के तौर पर सामने आ रहे है मौतों का सिलसला भी जारी है आठ राज्यों में अभी भी कड़ी पावंदियां लागू है तेईस राज्य ऐसे हैं जिनके अंतरगत अभी भी आंशिक लॉकडाउन जैसे नियम काईदे कानूनों का संचलन हो रहा है कोरोना संक्रमन की गंभीड़ता को समझते हुए तमाम राज्यों की सरकारों ने या आदालतों ने समय समय पर निर्देश जारी किये जिसके तहत तमाम सामाजिक और धार्मिक कारकम प्रतिबंदित किये गए यहां तक की सावन के मास में इस देश की संस्क्रितिक दरोहर की पहचान रखने वाली कावड़ यात्रा भी तमाम राज्यों में इस बार देखने को नहीं मिली तमाम त्योहरों का आना जाना भी कुल मिलाकर आपचारी ग्रूप से ही संपाद दिके गया ऐसे वातावरण के बीच में यह कौन सा फलसफा है यह कौन सा नजरी है यह कौन सा दृष्टिकोने जिसके तहट देश की सबसे बड़ी राजनितिक पार्टी देश का सबसे बड़ा राजनितिक दल जिसकी इस देश में मजबूस सरकार है उसने 15 अगस के बाद 16 अगस से 49 मंत्रियों को जन आशरवाद यातरा निकालने की जिम्मेदारी दी जो अभी मोधी मंत्री मंडल में नए दायत्वों को सबाले या तो मंत्री बने या मंत्री के तोरब उनके पद बढ़ाए गए है कुल जबा उन्नेस हजा पास्सो सरस्ट किलो मीटर की देश में ये जन आशरवाद यातरा निकाली जा रही है कुछ राज्यों में समापती ही हो चुकी है इन यातराओं के तहट उन्नेस राज्यों में 49 मंत्री 212 लुकसवाद छितरों में जा रहे है 265 जिलों को छू रहे हैं और इसके अलावा 1663 कारकों में शिर्कत कर रहे हैं बड़े पैमाने पर इनमें भीड़ों मड़ रही है बड़े पैमाने पर लोग इसमें शिर्कत कर रहे हैं और ऐसे में ये सवाल जहन में आना सौहविक है कि क्या कुरोना ने सारी जिम्मेदारी धार्मिक और सामाजी कायोजनों के संदर में ले रखी है जा एक तरफ जनता के लिए प्रतिबंदित है कि अगर उसके प्रियजन की किसी की मौत हो जाती है तो 20 या 50 से ज़्यादा लोग अंतिम संसकार में शामिल नहीं हो सकते अगर आपके घर में कोई मांगलिक कारक्रम है तो उसमें 20-50 लोगों से ज़्यादा शामिल नहीं हो सकते पर वो कौन से नियम और काइदे और कानून है जिसके तहट इस प्रकार के राजनेतिक आईजनों में हजारों की संख्या में लोग जुटाय जा रहे हैं लाय जा रहे हैं और कारक्रम कराय जा रहे हैं इसी मसले पर हम बात करेंगे कि आकर एक लोगतांतरिक देश के अंदर ये अलग-अलग मापदेंटों के साथ किस तरीके से चीजों का संचालन स्वीकार किया सकता है इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए चार खास मेमान हमारे साथ मौजूद हैं उनके साथ देश की व्यवस्ता को लेकर इस संजीदा मुझदे पर हम कुछ बाचीत करने के कोशिश करेंगे लेकिन इस सलसले को शुरू करें उससे पहले समय है आज के विचार सुतर का और हमारा आज का विचार सुतर ये कहता है कि अर्था कानून निर्धन को पीशते हैं और धनवान कानून पर शासन करते हैं ओलिवर गुल्ड इसमित नहीं ये विचार कभी व्यक्त किया था क्या ये विचार आज की वर्तवान परिस्तिदी पर सठीक नहीं बैठता ये हमारे और आपके विचार का विश्य होन चाहिए और इस रोश्णी में अपनी चर्चा को आगे बढ़ाता है और इस चर्चा का हिस्ता बनने के लिए हमारे साथ में ओल इडिया कॉंग्रिस के मेडिय की मीडिया वर्यवाग के सचेव डॉक्टर विनित पुनिया जी खास्ता पर जुड़े है हमारे साथ में रिनू भाडिया जी है जो प्रवक्ता है भारती अंता पार्टी की देश के जाने माने वरिश्वद्गार श्रवनगर जी इस चर्चा के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं और साथ ही डॉक्टर रितु सक्तेना है जो साइंटिस्ट है एलेंज जेपी हस्पिटल के आप सभी का स्वागत है और चर्चा की शुरुवात डॉक्टर विनित पुनिया जी से ही करते हैं विनित पुनिया जी पुड़ा आप अपना नजरिया साजा करेंगे इस जन आशि दे रहे हैं नमस्टार सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगा कि कोई भी राजमतिक दल हो जी उसको अपनी राजमति को ऐसी चीजों से अलग रखना चाहिए लेकिन बारते जंदा पार्टी का नियम जो हैं बारते जंदा बार्टी के जो असूल हैं वो कहते हैं कि एक नि देरिया जी का जिसमें उन्होंने का कि जब तक जुरूरी ना हो आप घर से बाहर ना निकलें मैं ब्यान पढ़ रहा था बाकी भी कुछ भी शिश्यक्यों के लेकिन बारते जंदा पार्टी बिलकुल अपने आपको कानून से और जिम्मेदारियों से उपर समझती है और इ दूसरे मुद्दों पर चले जाएं आज के दिन असली मुद्दे हैं महंगाई असली मुद्दा है बेरोजगारी असली मुद्दा है किसान की समस्या असली मुद्दा जो इतने मुद्दे आप देख रहे हैं जो जिस पे लेकिन ये बात नहीं करेंगे और ये कहेंगे जन श्रिवाद देखिए आज के ताइम पे मैं कह रहा हूं कि तो भारतिय जन्ता पार्टी है अपना जन समर्थन खो रही है और उसी गवराट में उसी बॉकलाट में जिस तरह से ये गलतियों पर गलतियां करते जा रहे हैं उससे अपने आपको और एक्सपोज कर रहे हैं मुझे ज़्यादा कुछ नहीं कहना इसके उपर मुझे मैं सरफ इतना कहना चाहता हूं कि भारतिय जन्ता पार्टी को देश को पहले रखना चाहिए राजमिती को बाद में रखना चाहिए बाकी चीचें सब हो जाएंगी सब से पहले हमें करोना से जो लड़ना है मिल कर लड लिए और जो कारेक्रम के नाम पर जो भीडिकटा कर रहे हैं सब चीचें कम्मुनिकेशन है अगर चाते हैं कि कम्मुनिकेशन करना चाहें तो यह कर सकते हैं लेकिन जान भूब कर ऐसे रस्ते अपना रहे हैं जिससे अपने आपको जो खोती हुई लोग प्रियता है उसको परदा डाल सकें उसके उब परदा ढख सकें यह दिखा सकें कि नहीं नहीं हमारे पास तो बहुत लोग आ रहे हैं और यह जो लोग आरहे हैं निराश इस सरकार से लेकिन यह सरकार अपनी गलतियों पर परदा डालने के लिए कहना ये पहले देश को देंगा दल हितने पादिय को बाद में चाहिए वह सबसे है पहले दीश esteem और उसके बाद हमने तो रिनौ भाड़ी जी मेरे साथ हमसे प्रमजते हैं कि ये देश कैसे पहले और है इस आयोजियन नहीं दे रहा है और इतने बड़े-बड़े कारक्रमों के माध्यम से समाज को क्या संदेश देने की कोशिश कर रहा है थोड़ा रिदू भड़े जी रोशनी डाले हम लोग समझें यह जन आशिरवाद यात्रा के माध्यम से क्या साबित करना चाह रहे हैं आप दॉक्टर दिवेदी आपको ध्यान होगा कि जब भी मानने प्रधान मंत्री जी ने कोई जन यात्रा की बात कहीं या समेलन की बात कहीं या किसी भी घर्मित एकत्री करन की बात कहीं उनको हमेशा जो है प्रिकॉशन साथ लेते हुए करी जो की अबार किया जाता है और अभी पुनिया जी जो इतनी लंबी चोड़ी भाशन बाजी कर रहे हैं मुझे बार बार ना राहुल गांदी जी का वो खीर भवानी में जाना याद आ रहा था जो थोड़े बहुत लोग उनके जानकार जो उनके लिए एक अच्ट हुए थे वो भी एक तरह से उनको कुश करने के लिए वो भी एक जन्यात्रा जहां जहां भी उन्होंने कश्मीर में निकाली दो तीन जगा पर तो मैंने बराबर बार बार वही चीज़ दी तो अब यह भी इस तरह से किसी जवान के साथ कोई शहादत उसकी हुई होती तब यह कभी कश्मीर नहीं गए और इस तरह से कभी इनोंने नहीं किया ना इनको याद है और अगर हम बात करते हैं करोना की प्रोटेक्शन और सारी बाते ही जो पुनिया जी भी कह रहे थे मुझे पार्टी का निचित्व करते हैं प्रिवक्ता के तौर पर जिस पार्टी के नेताओं होने कहा था कि यह इंजेक्शन मत लगाओ प्रिकॉट अर वैक्सीन करने से यह हो जाएगा तरह तरह के इनोंने लोगों को ब्रहम में डालने के जो काम किये ते यह इनी नहीं किये ते और आज यह हमारे को उल्टा ही उसी बात के लिए करतें खेर यह बारते जंटा पाटे की सरकार ही है जो आप अभी कहरें से कि नेशन फर्स्ट वाली बात को लेकर नेशन अपको पागनता पाटे मानने Narendra Mori की सरकाल के लिए परस है इसलिए सभी देशों का आज़ा परिशान हुए उसी हिसाब से 135 करोड की जनता वाले भारत में किस प्रकार से मोदी जी के नितित्व में इस तो कंट्रोल किया और अगरे देखें तो किस प्रकार से कंट्रोल आपते हैं 97.8 मैंने कल की डिवेट अगर की जिसमें 97.8 का आकरा उसमें दिखाया गया था कंट्रोल करने का तो ये कोई छोटा आकड़ा नहीं है इतने बड़े देश में ये माफिके दादा आपको बीचée रोकता हूँ बड़ा अभीवूत हूँ आपकी सरकार के कामों से आपके प्रयासों से आपके पराकरंद से आपके आगरों से पर सवाल इस समयपर इस मुद्दे को लेकर है देश की सरकार देश के तमाम जिम्मेदार मंतरी अभी तक चिक चिक कर चिला चिला कर हात जोड़कर देशवासियों को यह समझाने की कोशिश कर रहे थे कि दोगच की दूरी मास्क जरूरी भीड में नहीं रहना है जुरत हो तो ही घर निकलना है यह बा को दो सो बारा लोग सवाचेतर दो सो पैंसट जिले उन्निस हजार पांसो सरसेट किलो मीटर की यात्रा पे निकाल दिया भीड जुटाने के लिए क्या ऐलान है कि अब कोरोना मुक्त समाज हो चुका कोरोना मुक्त देश हो चुका आईए मिलकर जश्र मनाएं और भीड भा की हुई है उन्हों में मास्क भी पहना है गाड़ियां भी सैनिटाइज हो रही है और बार बार देखिए आपको दिखेंगे कितनी दूरियां रखी है आदमी एक के ऊपर एक चड़ा जा रहा है कहीं भूले से भी कहीं एक इंची की गैप ना रह जाए इसकी पुर्जोर को कि वैक्सीन ना लगाए वो इसी लिए भी आगया गाए यह एक सटन स्टेज की हर बिमारी की एक सटन स्केज है कि कितना आप किसी को सटन में अगर हम लोगों को लॉब डाउन करके रोकते हैं उनको बाजारों में जाने से रोकते हैं आप देखे दीरे दीरे जैसे आकरे का होते गए और सफलता मिलती गई कंट्रोल में उसी हिसाब से लोगों के कारियों को खुलने की अनुमत ही दी गई जैसे मौल्स हो के आठ राज्यों में पूर्ण लोगडाउन जैसी पाबंदिया है अभी वी तेईस राज्यों केंदर शादर प्रदेश में अभी वी आंशिक लोगडाउन है इस देश में अभी वी 30 से 40 हजार केस हर रोज आ रहे हैं आपने सावन के महीने में कावड यात्रा को होने नहीं दिया कि कोरोना सक्रवन का खत्रा बढ़ जाता है आपने महाकाल की सवारी को तमाम प्रतिबंदों के साथ में अपचारिक रूप से कराया और अब जब आपकी अपनी पार्डी के नेता सड़क पर निकले तो आपने चाहा कि भीड में कोई कमीना रह जाए जश्ट्र में को कोई कमीना रह जाए थोड़ी सो दृष्टी दीजे ना कि ऐसा क्या है भाजबा नेताओं के पास में करिश्मा कि उनके करकों में अगर शामिल होंगे तो कोरोना का खत्रा नहीं रहेगा थोड़ा उस नुस्खे को उस इलाज को उस कर्तब को जानने में दिल्चस्पी है ज कि Bailey अबक मधन ऑंचे सपेश अब शर्कार की नीथियों कर आने के लिए सरकार के लिए जहांगे तरह से आफ सर्कार के जैन सर्कार के कारियों किस तरह से आप जुर सकते हैं उनको बताने के लिए इस तरह के परायास किये गए कि लोगों तक हर वो जो है कारे पहुंचे जिसमें लोग भागीदारी करें तो इसलिए इस तरह के काम किये गया इसलिए आयोजन क्या गया भले इस उन लोगों की जान खत्रे में आ जाए समझने की बात है मैं आऊंगा विनी जी लेकिए अभी मेरे साथ में दो पैनलिस्ट और हैं मैं डॉक्टर रितू सकतेना जी आपके पास आना चाहता हूं और आपसे तखनी की बुद्धे को समझना चाहता हूं आपसे समझना चाहता हूं कि क्या इस देश में कोरोना वाइरस का प्रवाव चिंड हो गया है क्या कोरोना वाइरस की इमारक शंता में काफी कमी आ ग के अंदर अवेरनेस के लिए बहुत ही अच्छा टॉपिक चुना है आज कि किसी भी चाहें कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो अगर वो कोई इसी तरह की यात्रा भी तुस हमारे जितने भी पॉलिटीशन हैं मैं बार-बार कहते हूं यह हमारे रोल मॉडल हैं तो जो भी कई लोग अभी वैक्सिनेटिट भी नहीं हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर वैक्सिनेशन कंप्लीट नहीं हो और अगर हमने ऐसी यात्रा हैं और निकाली तो इतनी भीड़माड में ऐसे हर तरह के लोग हैं जैसे इन्होंने बताया मैडम ने की पॉलिटेशन अपना द्यान रखते हैं डेफिनिटल अपना बहुत द्यान रखते हैं लेकिन जो आने वाली पॉब्लिक हैं उन में से हरतारे के लोग हैं कई हो सकता है अना एजुकेड़िट हो कई इतना ध्यान ना रख पाते हूं और उनको संक्रमन का ख़जरा जादा है वो अपनी हो सकता है कई लोग वैक्सिनेटेड भी नहीं हो तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी आत्राओं को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए अभी वैसे भी फेस्टिवल सीजन शुरू हो रहा है तो लोगों को लगता है कि जब हमारे नेता लोग ऐसा कर रहे हैं तो हमें तो मार्केट में जान तो जरूर आएगी और अगर थर्डवी वाई कि तो डेफिनिटली सेकेंड वेव से हो सकता है ज्यादा घाता को नया स्ट्रेन आ जाया और लोगों की जान का काफी ज्यादा नुकसान हो सकता है तो मैं रिदू जी आप से थोड़ा समझना यह चाहता हूं चूब कि आप त सग्रमन का खत्रा बढ़ जाएगा अगर आप किसी की मौत हो जाती है तो दस बीस पचास लोगों से ज्यादा अंतिश्टी के करकम में शामिल नहीं होना जी तो संग्रमन का खत्रा बढ़ जाएगा और अगर आप ऐसा कुछ करेंगा तो आपके खिलाब मामला भी दर्ज ज कर चलते हैं लेकि उसे बंद कराया गया यह कहते हुए कि नहीं नहीं कोरोना का अभी भी प्रकोफ है और इसलिए ऐसे आयोजन के अनुमती नहीं दी जा तक ही लेकि इन सब के बीच में उन्नेस राज्यों में हजारों की संख्या में राजनेताओं के द्वारा नहीं बलकि मं मैं यह दर्मिका जनों में सामाई टानों मिं प्रभवि हो का मारक्शमता है प्रत्रशन करता है और zwr देख्या आगर घरपाचे जरू कर लें लेकिन अशा नहीरां कि उसने आने वाली हम बेसिकलिके हम बात करें तो बीड की बात करते हैंुए तो कोविड वाइरस ऐसा भेदभाव नहीं करता है अगर करता होता तो शायद आपकी बात सच होती लेकिन ऐसा नहीं है किसी भीड भाड़ वाली जगह पर जहां इतने हजारों की तादाद में लोग जा रहे हैं तो वहां इंफेक्शन का खत्रा बहुत जादा है और जरूरी एक बहुत सारा इंफ्लुएंजा वाइरस चल रहा है फ्लू लाइक सेंटम्स के फीवर आ रहा है लोगों को तो अगर आप ऐसे जो रैस्पिरेटरी ट्रेक्ट वाले इंफेक्शन्स हैं उनको बहुत बढ़ावा मिलता है तो ऐसे जितने भी ऐसे सामामत अभी मुझे लग पार्टी तिनी ना समझ है कि वो इसे भीड के परिणामों को ना समस्ती हो कुरोना की बयावता को ना समस्ती हो कुरोना की गंभीडता को ना महसूस करती हो पर इसके बाद भी इतने बड़े आईजन को कराने का जोकिम उठाती है क्यों उठाती है यह सवाल जहन में आता है और शवन गरी जी कही ना कहीं इस सवाल का कोई उत्तर तो खुच पाई होंगे इसलिए उस उत्तर को आपसे अपने दर्शों को बीच में साजा करने के आपक्षा करता हूं शवन जी मैं इसको जैसे मानता हूं कि एक बड़ा राजनितिक संकट इस समय मुझे लगता है कि सामने हैं और वो उत्तर प्रदेश में ज्यादा बड़ा है तो उसको लेकर ये सारी दिक्कते बड़ा हुए है अब नए मंत्रियों से कहा गया है कि वो यात्रा निकालें तो जिन लोगों को मंत्री मंदल से निकाल दिया गया उनको कौन सी यात्रा निकालनी चाहिए और अभी उत्तर पदेश में जाया विस्थार होने वाम मैं ये तो वो लोगों निकालेंगेंगे इो शुर्णा यात्रा यात्रा डाइन कोरोन यात्रा है इसमें मंट्ब से तो कहा गया या कि हो सिमाचु जी दुनिया के किसी देश में ऐसा नहीं होता है अफगानिस्तान में आत्रकवादी बंदू के लहराते हुए सड़कों पर गुप रहे हैं भारत के बहुत सारे लोग हुआ फसे हुए हैं महिलाएं और बच्चे संकट में हैं और ऐसे वक्त में जब सारी दुनिया चिंता कर रही है हम लोग जन आशिरवाद यातरा निकाल रहे हैं यह बड़ा एक विचित्र महामला है कि कैसे यह पायटी सोच भी पाती है कि इस तरह से आपने जिक्र किया महाकाल का मैं कहता हूं भगवान जगनात की यातरा बहुत प्रतिबंदों के साथ निकाली जाती है पर यह हमारे जो नए राजनितिक भगवान है इन पर कोई प्रतिबंद लागू नहीं होता हूं उत्तर प्रदेश में हिमानशु जी कोई सत्रा लाग के करीब केसे सुए हैं जे और ऑफिशल डेथ कोई बाईस हजार के करीब बताई गई हैं बाईस तेईस हजार जो दुनिया के विशेशग्यों के पकड़े हैं उसमें वो बताते हैं कि हमारियां की जो मौते हैं और जो संक्रमने वो चार गुना-पांच गुना कम करके बताया गया है कुछ लोग तो आठ गुना तक भी बताते हैं आप कल्पना कीजिए कि इतना बड़ा राज्य है 25 करोड का उत्तर प्रदेश उसमें कितने केसे सुए होंगे और आगे कितने केसे सुएंगे और गंगा किस तरह से प्रभावित होने वाली है कोरोना की दूसरी लहर में जब उत्तर प्रदेश जूज रहा था ऑक्सिजन से अस्पतालों से डॉक्टरों से तब उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री बंगाल में चुनाव पिचा कर रहे थे और उनके साथ उनके बहुत सारे मंत्री मंडल के लोग थे तब उत्तर प्रदेश में लोग मर रहे थे अब उत्तर प्रदेश में चुनाव है तब बंगाल से बहुत पा के लोग चुनाव पिचार के लिए यहां आए कि यह कुछ यह क्यों इसके पीछे क्या सरक इतनी भैबी थे जंता से कि उसके नाराजगी को भापने के लिए उसके मूड को भापने के लिए इतनी डेस्परेट हो गई है कि एक महमारी का की उपस्तिती में भी उसको कोई चिंता नहीं है कि लोगों की जान मालक के साथ उसको कोई चिंता नहीं है इंदौर में तो आपने देखा होगा कि माधर आज इन जो जो तिरा जित्के सिंध्या की जो जन आशिरवाद यातरती उसमें गोडे को एक एसरिया रंग दिया गया और गोडे पर कमल का निशान चाहन जा दिया गया ये तनाव बढ़ने वाला है हिमाशु जी देखिए समाजवादी पार्टी ने भी कहा है कि हम भी आत्राएं निकालेंगे महराश्र में कोविड प्रोटोकॉल के उलंगन को लेकर एफ आई यार दाखिया दर्ज की जारी है ये तमाम चीजें जो है एक जो माहोल अभी शांती का है अजादी की पिचुतर वी वश्रिगाट के बाद और प्रधान मंत्री जी ने इतना शांदार भाशन दिया लाल के लिए से सबका विश्वास और सबका प्रयास तो अब उसमें अगर ये इस तरह के प्रयास अगर सरकार की तरफ से और सरकार के मंत्रियों की तरफ से कोरोन आशिरवाद यातरा के रूप में निकलेंगे तो जंता की दिक्कतें तो भग बढ़ जाएंगे प्रधान मंत्री की बातों का इकबाल नहीं रहा है यह सवाल इसलिए कर रहा है कि प्रधान मंत्री स्वेम फ्रंट पे आके बारवार आयो जोनों से बचने का मश्वरा दे रहे थे परामर्ष दे रहे थे कितनी बार आप भी उस विचारों को साजा की हैं जिसमें वो बता रहे हैं जब तक दवाई नहीं तब तक डिलाई नहीं दोगच की दूरी के संदर में सिद्धान इस देश को सम्मानी प्रधान मंत्री नरेन्दर मोदी जी के द्वारा ही दिया गया और जिस भार्दी अंता पार्टी का प्रद्रित्व सरकार में वा करते हैं नित्रत्व करते हैं वही भार्दी अंता पार्टी उन्हीं के मंत्रियों को लेकर इतने बड़े आयोजनों को अंजाम दे रही है कुछ तो कही है इस पर अब तो ये हो गया एमाशुजी की जब तक सरकार नहीं तब तक धिलाई नहीं तो पूरा जो मामला है वो सरकार के स्थाइत पर आकर अटक गया है और ये दुर्भागी पूर्ण है क्योंकि विपक्षी दल भी बजाए विरोध करने के समाजवादी पार्टी बगए बजाए विरोध करने के जंता के पास जाने के कि नहीं ये गलत हो रहा है वो खुद भी कह रही है कि हम भी करेंगे मतलब ये की एक competition का element आ गया है और उसमें ये है कि देश का माहौल बिगारने की बात है देश का माहौल बिगारने की बात है मैं वापस विनित पुनिया जी के पास में रुक करता हूं और वहीं से लेता हूं जासे शवनगर जी बात कर रहे हैं हम भारती अंदा पार्टी के बड़े आयोज जिनों से कोई परेज नहीं है खासी भीड है चतिरगड़ के संदर में बात करें कल आपके राजी गांधी जी की जैनती के उपलक्ष में च्छे कारेलियों के उदगार्डन के समार होते हैं क्या भीड थी क्या उस्तफ था क्या जलसा था बिनिया भाजबा की आयोजन के कि उनके राजने देखे सबसे ज़्यादा महतपूर्ण है जन हित से कोई सरोकार नहीं इस रिष्टी कोड़ से देखे देखे मैं दो बात करना चाहूंगा सबसे पहले क्योंकि डॉक्टर हिन्नू ने एक बात बोली थी कि यह जो वैक्शीन हेजिटेंसी है वह कॉंग्रेस ल मैंनू को कहूंगा कि वह एक भी स्टेट्मेंट दिखाएं कॉंग्रेस की तरफ से एक भी मैं बोल रहा हूं एक भी एक भी स्टेट्मेंट दिखाएं जब कॉंग्रेस ने यह कहा हो कि यह वैक्सीन हम नहीं लेंगे वैक्सीन नहीं लेनी चाहिए यह बिल्कुल दुश पर सरकार को मैं कहूंगा खास दोर पर जिम्मेदारी से अपनी बातें बोलने चाहिए और जिम्मेदारी की बात मैं कह रहा हूं कि आज तक सिरफ बारा या तेरा प्रतिशत लोगों को वैक्सिनेशन हुआ है बात हम कर रहे है कि दिसंबर तक हम 100% कर देंगे कैसे कर पाएंगे जो आज की गती है उसके अनुसार सरकार के विशेशक्य मानते हैं कि मार्ज से पहले नहीं हो पाएगा नंबर एक बात कि जो वेक्सिनेशन की बात है हमने सरकार इस बात से नहीं बच सकती सरकार ने गलतियां की और उनी गलतियों के कारण vaccination hesitancy आया आपको मैं याद दिलाना चाहूंगा कि December और January में वेक्सिन आ गया था लेकिन launch हो गया था लेकिन आपको याद दिलाना चाहूंगा कि जुलाई 2021 में छे महिने बाद साथ महिने बाद जो जो ट्राइल का आना चाहिए था वो बाद में आया यह अपने आपने सरकार ने शुजेंशन चैना यह बढ़ाया जिसके दॉक्टर्स तक ने क्या उन्होंए क्या कि हुआ करते फिर करेंगे ऑंप कोंग्रेस ने मैं नहीं कौहरा की थ्टि रूब्द क Queste कि हैं देश भी हम ने μέhengाई का मुदा है जिसके उपर पेटोल डीजल की महँगाई है जिसके उपर हमने देश बर में हर जिले में आयोजन किया लेकिन हर आयोजन में ज्यादा भीड़ इकटी नहीं की हमने मुद्दा उठाया ज्यादा तर मुद्दे हमने social media campaigns के तरू उठाए हैं हम कोशिश करते हैं कि basically ज्यादा भ मैं ज़्यादा जानकरी नहीं रखता हूं लेकिन निश्यत रूप से हमारे जो मुख्यमंत्री हैं वो समझदार हैं और सरकार को बहुत अच्छे घंचे चला रहे हैं और उनको अपनी जिम्मेदारियों का हिसास है वो जो कुछ भी करेंगे ठीक से करेंगे मैं ये विश्वा हैं शवनगर जी इशारा कर रहे हैं कि जवाब में समाजवादी पार्टी ने कह दिया कि हम भी यात्राएं निकालेंगे बहुजन समाजवादी पार्टी उत्ता प्रदेश में प्रबुद सम्मेलनों के मादम से भीड़ी चुटाई रही है तो कुल मिलाकर सियासत के लिए सत्ता में आने के लिए ये सत्ता में बने रहने के लिए जंता की जान से खिलवाड करने का जो ये चरितर जाहिर हो रहा है राजनिताओं के दौरा और राजनितिक दलों के दौरा क्या कहें इस परा कुछ कहना चाहिए अब ये ये निश्शी तरुप से चिंता जनक है और गई कि जाता है जब से जादा होती है Ricardo कौं पर्दानमंतरी अंछ कम लगाते हैं यह उन्होंने से खुश कम लगाते हैं आपको मैं यहाद दिलाऊंगा कि चुनाव चल रहा था है फिर भी हमें बंगाल के चुनाव में हमने अपनी रैलियां चोड़ दी यह की ती शीर राउल गांदी अकेले राष्ट नेता थे जिनौने सबसे पहले सेकींड वेव आने से पहले अपनी रैलियों को रोका था और इस आभास किया था कि नहीं आज हमें रैलिय नहीं आज चुनाव नहीं पहले लोगों की सुरुक्षा जरूरी है तो उसका अप्रेशिशन होना चाहिए और जहां तक आपने बात की कि कि आपके पास जं समरतन नहीं है या आप जंतासी के सामने बस रहे हैं तो या बेसिकली मैं कहा रहे हुँए कि सबसे बरी जिम्मेदारी सप्ता बैठा होता है पुरिंमंतरी मंडल की होती है खास तोर पर जिस तरह से मंत्रियों का विवार है वह नहीं होना चाहिए उनको जिम्मेदारी से काम करना जाए विनी जी का कहना है मैं वापस रिनू भाटिया जी आपके पास रुख करता हूं एक सूत्र दिया था जब कोरोना की पहली लहर आई थी जान है तो जहा आ विनाहीं क्या कहींगे आप, इंसानी जान की कोई कीमत नहीं रही आपके लिए, कोल मिलाकर सत्ता में रहना है, सत्ता में अपने आपको प्रवहावी दिखाना है, और इसके लिए जान के स्तर TOP कितना ही बड़ा जोखिम को ना ले लिए जाए, उससे परहिज नहीं रखन है आपका ये आयुजन इस प्रकार की भावनाओं को बल देता हूँगा महसूस हो रहा है कोई शर्मिंद्गी कोई लज्जा कोई अपने आप में आत्म गलानी का एसास भार्जंदा पार्टी के नेताओं के अंदर आ रहा है कि हम तीसरी लहर की तैयारी के दौर में कि इस समाज के बीच में संदेश दे रहे हैं अच्छे भारी भरकम शब्दों का आपने इस्तमाल किया है नो डाउट अच्छे आंकर है तो शब्दों का पिटारा तो आपके पास बहुत है लेकिन आप गिलानी या इस तरह के पूरे अफकी है तो मुझे यह बताएं कि तब हमारे लिए क्या कहें गे जो हमारे एक एक कारेकर्टा ने बहुत परहुत जो है करोना पूरी अपने पूरे प्रिचंड यूप में था तब कारेकर्टां के तरुबड यहें गर में जा कर राशन पहुँशाया लोगों को मिले उनको उनकी सुरक्षा की उनको जो है हर तरह की मेदिसन पहुचाने का काम किया ऑस्पिटल पहुचाने का काम किया मैं स्वाय में भारते जनता पाईटी की चोटी सी सिपाई हूँ और मुझे याद है कि पिछले साल जब करोना की बुरी लहर आई थी तब शायद चार-पांच महीने तक हम लोगों ने अपने घर वालों से भी प्रॉपर्ली बात भी की थी तो एक छोटा का वो अंच था तो उस समय को आप जान-जाहन के साथ काउंट करते हैं या उसको आप एक दिलेरी सेवा का नाम देंगे या कोई भी नाम आप आपके पर शब्द अच्चे हैं तो आप उसके लिए भी कोई जरूर सराना वाले शब्द जरूर दीजेगा वो भी इसी करोना काल की बाते हैं इसी जान की बाते हैं इसी जान की बाते हैं चलिए आप मैं इस पर अपनी टिपणी आपको साथ में देता हूं यह बड़ा आभारी हूं मैं पूरा समाज आभारी है देश भी आभारी है कि कोरोना संक्रमन के दौरान भारती जनता पालिटी के न समय पर क्या इस ली किया की कि जब आप जन अश्रिवाद या तरह निकालें तो अपनी जान को जोखिंप में डालने के लिए हम उस समय मौजूद रहे जानने में दूशबी है कि वह उससमय जान आपने लिए बचाई थी वो सेवाकार इसलिए किया था कि कोरोना की जब तीसरी लहर आने की आशंका तमाम विश्च जग्य और साथ ही देश की सरकार के मुक्या स्वेम प्रदान मंतरी भी जताते हैं और उसके बीच में आप यह आयोजन भारी भरकम करके हम सब की जिंदगी को खिल अगर आप इस बात को ऐसे जोड़ेंगे कि हमने इसलिए जान बचाई तो मुझे नहीं लगता यह शब ठीक रहेंगे यह हमारा फर्स था भरते जनता पार्टी के हर कारेकरता का ही नहीं देश के हर नागरिक का फर्स था कि ऐसी आपकाल स्थित्थी में हम लोग सारे करता है और यह फिर हमारे पत्रकार वरिष्ट पत्रकार साथी बैटे हैं जो अपनी कलम से इन चीजों को उजागर करते हैं रही बात अभी पुनिया जी ने भी बड़े सारी चर्चाएं विशे पर की कि हमने छोटी रैलियां की हमने छोटा यह किया मतलब जब अपने पर आती है तो सब कुछ छोटा हो जाता है अगर अभी इसी बात को राजनेतिक दृष्टी कौर से कहें कि चार व्यक्ती नहीं थे इनकी रैली में या इनके कारिक्रम में तो यह कहेंगे नहीं नहीं बहुत लोग थे तो कहने का मेरा अभी प्राइक एवल इतना है कि जब इनक स्कूर्टी से जुड़ने का प्रियास करने की कोशिश करते हैं अब डॉक्टर विनित पुनियाजी को भूल जाईए मैं विनमर अन्रोत करता हूं और को मिलाकर एक जागुरू को नागरिक के नाते आप से सवाल करता हूं कि क्या रेनू भाडियाजी जो सारजनिक जीवन म में हैं राजनिक छेतर में हैं इस बात की हिमायत करती हैं कि अब देश में माहौल ऐसा हो गया है जसमें सोतंदर रूप से आयोजन होने देने चाहिए जितने चाहें लोग आएं जिस जगह चाहें वैसे जुड़ जाएं और उन आयोजनों में हम सब बढ़ चड़कर भाग आपके समझ आपके अनुहों के आधार पर क्या निश्कष साजा करने जाएंगे रेनु बाटिया जी अगर मैं आपको एक डायलब बोलू कि सही पकड़े हैं तो कोई इसमें दोराय नहीं होगी गलत नहीं होगा लेकिन आप ये कहें कि अगर हम आज की डेट में हम कंट्रोल कर रहे हैं वैक्सीन पूरी कर रहे हैं उसके बावजूद हम बाहर निकले या ना निकले अपने काम में जाएं या ना जाएं जिसका जो विभाग है जो कार रहे है उसमें हम चले या ना चले तो मुझे लगता है तो हमें हर तरव से चुकनना हो कर चारों तरव से हमें सुतर्क रहकर प्रिकोश्शन्स को ध्यान में रखते हुए मास्क को पहनते हुए पर सब्सक्राइब करते हुए मैं हर बताइजीं, आप से सीधा सवाल है. हाजारों की भीड होनी चाहिए. कुल मिलाकर इसकी आप हमायत कर रही है है? आप यह कहे रही हूँ कि प्राक्टिकल जीवन अगर हमें आगे आना है, तो हमें प्राक्टिकली बार भी निकलना होगा खुद को बचाना भी होगा अब सरकार को अपने सारे प्रतिन खतम कर देने चाहिए आठ राजियों में कड़े लॉकडाउन जैसे प्रतिबंद है तेज राज्य और किंद्र चाहिशत प्रदेश में अभी भी आंशिक हैं हिमाचल में भी तमाम प्रतिबंद च यात्रा कर रहे हैं कि क्या करना चाहिए रेणू बड़े जी हमें बता रही हैं आप तो विशिशग्य हैं थोड़ा द्रिश्टी दीजे देश के लोग जागरूख हो पाएं क्या करना चाहिए अब देखें जस्टिफाई करने के लिए तो ठीक है यह कि हम नॉमल हो रहे है लेकिन जब हमारे उपर एक खत्रा है और यह कोविट जो है एक पैंडेमिक है यह एक ऐसी चीज नहीं है कि जो आई और चली गए चल रहा है अभी भी हम मान के चल रहे हैं कि पैंडेमिक अभी भी चल रहा है और अभी भी कैसिस आ रहे हैं तो जब तक यह बिलकुल खतम न लोग नोग जब देखते हैं कि सब कुछ नॉर्मल हो रहा तो चलो हम भी नॉर्मल जाएं जयाते हैं तो यह बिलकुल गलत आई नहीं हुआ है कविड्य पैंडेमिक अभी चल रहा है हम जब तक पूरी तरह से यह मतलब मुक्त नहीं हो जाते कोविड मुक्त तब तक मुझे लगता है ऐसा विवार बहुत ही गलत है यह नहीं करना चाहिए अगर करेंगे तो अपने लिए आफ़त मोल लेंगे मैं वापस शवणगर्दी आपके बाद रुख करता हूँ और देश की राजनीती के उस चरत रुख पर आपसे टिपणी का पीशा करता हूँ पिछले दिनों बखरीत का त्योहार था और केरल की सरकार ने दो दिन या तीन दिन के लिए कुछ छूट दी थी भारते जन्ता पार्टी के यशस्वी प्रवक्ता सम्वित पात्रा ने बाकाइदा एक प्रेस कॉन्फरेंस करके ये बताया कि केरल सरकार के तुष्टी करण के इस फैसले ने कुरोना के सग्रमन को राजब में बड़ावा दे दिया बीस हजार बाइस हजार के इसलिए आए कि उन्होंने ये छूट दी तीन दिन के संदर में और वही भारते जन्ता पार्टी के बैनर तले इतने बड़े बड़े आयोजनों को व्यवस्तित तरीके से स्वनुजित तरीके से अंजाम दिया जा रहा है कि देश की राजनीती के अंतरकत जो है क्या है जो आपने कहा बकरी का केरल का तो खेर अब यहां भी महरम को लेकर भी वह पतिबंद की बात चल रही है और थोड़ा सा पीछे जाए तो तबलीगी जमात को लेकर जिस तरह का इशू बनाया गया मैं उसको थोड़ा सा किंडल नहीं बनाना चाहता हूँ मैं उस इशू को एक अलग समसे थोड़ा देखना चाहता हूँ मैं यह देखना चाहता हूँ कि यह एक प्रयास है कि डिस्ट्रेक्शन का मूल मुद्दों से देश का ध्यान हटाने का आपने देखा कि पार्लियमेंट में किस तरह से बहस नहीं करवाने दी गई किसी इशू पर और पेगसेस और फार्म क्लास को लेकर किसे कानों को लेकर किस तरह से विपक्ष की आवाज दबाई गई तो यह एक डेलिबरेट अटेम्ट है कि कि इलेक्शन मोड में देश को डाल दो जे अब लगातार चुनाओं हैं देखिए दो हजार बाईस में शुरू में पांच राज्यों में हैं बाद में दो राज्यों में दो हजार तेईस में भी हैं दो हजार चोबीस में भी हैं जे तो अब आप पॉलिटिकल पार्टी को और जनता को इंगेज कर दीजी चुनाओं में और मूल मुद्दों से लोगों का ज्यान हटा लीजे नहीं तो इस समय कोई इशू नहीं है कि आप जन आशिरवाज यातरा लोगों के जैले पर नमक छहा लखने की यातरा कैसे कर सकते हैं मतलब लोग इतने तरस्त हैं जो परेशान हैं जो संतोष हम देख रहे हैं कि लोगों का मेहंगाई को लेकर बेरोज़ारी को लेकर अर्थ्वेवस्था को लेकर तमाम चीज़ों को लेकर कोई उस पर बात नहीं कर रहे हैं मैं एक चीज़ आप से भी जाना चाहता हूँ हमाशु जी आप भी थोड़ा सा हमको बताईए कि इस यात्रा का उद्देश ही क्या है इसका नाम है आशिरवाद यात्रा जन आशिरवाद यात्रा किस चीज़ का आशिरवाद लेना चाहते हैं ये जो हमारे 49 जो नए मंत्री हैं दोसो बारा कॉंस्ट्रेंसी और 20,000 किलो मिटर किस चीज़ का आशिरवाद चाहिए इनको जनता से इस चीज़ का चाहिए कि हमने जिस तरह से खराब सक्षिय से सरकार को चलाया उसको आशिरवाद दीजिए जो देश में अभी अराजकता है उसको आशिरवाद दीजिए कि जनता का मूड भापना चाहते हैं जनता की नपस को नापना चाहते हैं जनता की नाराजगी को देखना चाहते हैं कि जनता का गुस्ता किस तरह है अभी एक इंडिया टुडे का सर्वेक्षन प्रजानमंत्री की पॉपूलिटी को लेकर छपा है जो पॉपूलिटी उनकी पिछले साल थी वो घटकर जनवरी में कम हो गई यह और चोवीस पर्सेंट पर आ गई यह अब हो सकता है कि वह चोवीस नहीं चुम्माली सो मैं उसका नहीं किया रहा हूं एक लगातार हमारे पिछाओं मंत्री की इमेज में देंट लग रहा है और दुनिया में लग रहा है हम दुनिया भर में देखें, हमारी डिमोकरीसी कø लेकर लगातार बातें चल रही है. कि हमारी यहाँ डिमोकरीसी नान की कोई चीज है नगे, खतम होथी जा रही इक दिमोकरीसी. तो ये लोगों का ध्यान कैसे हटाया जा सकता है, बटकाया जा सकता है. और इसको कैसे 2024 के चुनाओं तक खेंचा जाए सारे मुद्दों से लोगों का ध्यान अटाए करें क्योंकि मुझे तो इसका जन आशिरवाद यात्रा का उद्देश समझने नहीं आता है आप अगर कुछ बता सकें तो इस पर हम समझना चाहेंगे जन आशिरवाद यात्रा का क्या उद्देश है इसके दो विवेचर हम करी रहें श्रवणजी लेकि मैं एक सवाल आप से समझना चाहता हूं नरिद मोधी के संदर में इस बात को उनके विवखशी भी मानते हैं कि उनका जनता की नवज़ पर हात रहता है जनता क्या चाहती है क्या नहीं चाहती है इसको वो समझ पाते हैं एक दूसरा उनकी ताकत रही इस बात की कि वो कुल मिलाकर देश का भला करना चाते हैं नीती गलत हो सकती है पर नीत गलत नहीं होगी इस पकार की भावना के साथ में एक बड़ा वर गया है वीनित पूरिया जी आपको एतराज होता है पर कुल मिलाकर उनके बाइस परश्ट भावमत है शवड़ी जी मैं आपसे ये समझना चाता हूँ कि इन दोनों बातों के होते हुए कोरोना की तीसरी लहर के आशंका को जो शख स्वेम कह रहा है उसके अपने 49 साथ ही ऐसे भीड़ भरे आयोजनों में ना केवल शिरकत कर रहे हैं बलकि आयोजन का कारण बन रहे हैं क्या ये अपने आप में विशलन का भटकाव का पर्याए नहीं इसका जवाब ऐसे देता हूँ कि जब देश में कोरोना की दूसरी लहर अपने उफान पर थी तब अमिश्या जो डिजास्टर्स मेनेजमेंट अथार्टी के चीफ थे हैं अभी प्योंगे वो उस समय रोड शो कर रहे थे बंगाल में और प्रजान मंतरी सभाएं आयोजीत कर रहे थे और हजारों की संख्या में लोग उसमें उपस्चित थे तो ये और अलग-अलग प्रदेशों के मुख्य मंतरी वहां जा रहे थे बंगाल में तो ये तो प्रोटोकॉल का जो नीचे तक एक सिस्टम में सरकार के लेवल पर उसका उलंगन हो रहा हो तो ये तो गर मैं तो इसको ये आरोप तो नहीं लगाना चाहता है कि सरकार जानभूच करके देश को डेल्टा वेरियंट के में एक्सपोस करना चाहती है पर ये खत्रा तो बहुत बड़ा है कि पूरा देश अभी वेक्सिनेटेट नहीं हुआ है और ऐसी इस्तिती में डेल्टा वेरियंट का जो खत्रा है उसको लेकर उस अभी तो वहां अमेरिका में बूस्टर लग गए हिमांशु जी थर्ड बूस्टर और फोर्ट बूस्टर की बात चल रही है जी और हमांके अभी सिंग जो वेक्सिनेशन ने पूरे देश का नहीं हुआ है तो ऐसी चिंताओं के साथ में शरण गरी जैसा संजीदा पत्रकार अपने सरुकार रख रहा है विरित पुनिया जी कुछ आतराज कर रहे थे जब हम चर्चा कर रहे थे उनके इतराज को सुनते हैं और इस मसले को समाप फिर्ली में किसी कांगरेसी को शामिल नहीं पाया यहागा गया रेश प्रचिना मैं सबसे पहले बाताना स्वतपे जो भी कुछ हो रहा है कि पादानมंत्र जी के मरजी के खिलाप नहीं हो रहा है उनके आदेश के जी प्रधान प्रचिन Chinese का विश्वास है कि जो मैं कहूँ वो बाकी लोगों के लिए है वो बीजेपी पे लागो नहीं होता और वो बीजेपी को सब चीजों से परे मानते हैं वो तो उनको उनके लिए सत्ता सबसे पहले है सत्ता में रहने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं किसी भी हद तक जा सकते हैं यह हमने बार-बार देखा है और और ऐसे में मैं यह नहीं मान सकता है कि जो जन आश्रिवाद यात्रा हो और यह जो तथाकतित रूप से जनता का आश्रिवाद मांगने के लिए हो वास्ता में जो मैं मानता हूँ वो यात्रा अपनी गिर्तिवी लोकप्रेता असली मुद्दों से ध्यांग बढ़काने की कुशिश है कि देखिये अभी वी हमारे साथ जनता है हमने जनता का विश्वास से बात को बढ़का रहे हैं जो बात आप पॉली की कॉंग्रेस, कॉंग्रेस तो बहुत विपक्ष है और जिम्मेदार विपक्ष है, हमें अपनी जिम्मेदारी का एसास है, हम कोई भी ऐसा काम नहीं करते, जिससे सरकार के जो अगर कोई परयास हो रहा है, कॉरोना को कंट्रोल करने का, उसको कहीं चोट लगे, हम बिल उसके लिए मैं एक बात जोड़ना चाहूंगा, सरकार को प्रयास करने पड़ेंगे, सरकार को व्यवस्ता करनी पड़ेगी, वैक्सीन की, आज भी वैक्सीन की कमी है, बहुत कमी है, और आज हमें वैक्सीन, सब पूरे देश को वैक्सीन करना है, तो इसके लिए सरकार को य मेदार विपक्ष की भूमी का निभाएगा ऐसे आई जोनों से परेज रखेगा हम सरकार के साथ खड़े हैं कोरोना की रोक थाम के संदर में आखरी बाचीत के डॉक्टर रितू सकते ना आपके पास रुक करता हूं और बतौर विशे विशेशगे आप से जानना चाहूंगा कि आप इस कारकेम के मादम से क्या सोच जाहिर करेंगी कि समय किन एहतियात के साथ सरकार और समाज दोनों को रहना चाहिए देखे मैं तो यही कहना चाहूंगे कि ऐसी किसी भी मतलब चाहें वह आपका फैमिली फंक्शन हो घर का या किसी रैली में जा रहे हो तो आप लोग अपनी जान की सुरक्षा खुद करिये मैरा मतलब पबलिक से यही अन्रोड है कि आप लोग ऐसी रैली से बिलकुल मच जा अगर वही नहीं जाएंगे रैली में तो जनता आईगी ने तो अगर जब तक वैक्सिनेशन नहीं हो रहा जब तक हमारे हर नागरिक को वैक्सिन नहीं लग रही तब तक और जब तक थर्ड वेव का खथरा है तब तक मुझे लगता है कि ऐसा बिहेवियर हम लोग को है उन्य खुद देखा है सेकेंट वेव में का सामना करना पड़ा लों नहीं को हम नहीं चाहते कि थर्ड वेव में आइसी परिशानिय को बैसा कि दूबारा ऐसी नौबत आए और अगर हम ऐसी नहीं आने देंगे नौबत तो डेफिनेटली अपना प्रचंड रूप नहीं धारण कर पाए कुल मिलाकर अगर हम इस बाच्चीत के मर्म तक पहुँचने का प्रयास करें तो कुल मिलाकर बात ये समझ में आती है कि दूद का जला च्छाच फूख कर पीता है पर क्या इस देश की सियास से जुड़ हुए नेता इस अनुबव से भी कोई सबग नहीं लेना चाहते दूसर केवल भारदी जलाज नितिक दल अपनी सुविदा के साथ जिस प्रकारते आयोजनों का सिलसला बदस्तूर बनाए हुए हैं इसके संदर में कोई सक्त फैसले लिये जाने की जरुत है उमीद है कि दूसरों को उपदेश देने के इस्तान पर स्वेम के आच्छड को सुधार करने की कोशिश इस देश के सियासी दिल करेंगे और अगर करेंगे तो शायद तीसरी लहर के खत्रे से देश को बचा पाएंगे आज सभी मेहमानों को बहुत बहुत धन्यवाद एक संजीदा चर्चा का हिस्ता बनने के लिए समय है अब आज के शेर का हमारा आज का शेर द समंदरों की तलाशी कोई रही लिए था वसीम बरेलवी ने जो ये दर्द व्यक्त किया था शायद बवजूदा दोर के लिए किया था इस दर्द को समझना चाहिए और इसके अनुसार नीती और नियत दोनों में ही इस पश्चता आनी चाहिए इसी के साथ अब मुझे दिय कल्फिर मिलते अने विशे के साथ साथ अपिडू